जय हिंद। Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों मैं फिर से लेकर के आया हूं mandi nirikshak exam प्रिपरेशन को लेकर के CG MCQ PART 32। अगर आप अन्य पार्ट नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाकर के चेकआउट कर सकते हो। बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों आज का ये वीडियो। अगर आप कंपटीशन एग्जाम CGPSC, CG VYAPAM, CG police भर्ती का प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसमें छत्तीसगढ़ से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं और उन्हीं का हम प्रिपरेशन करने वाले हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो दो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए दोस्तों, और साथ ही साथ जो है कमेंट करके भी ज़रूर बताइए कि इसमें से कितना क्वेश्चन आपका सही हो रहा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों 10 में से आपका कितना क्वेश्चन राइट हो रहा है उसको भी आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सभी प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न है, कौन सा कथन जो है भतरा नाट से संबंधित नहीं है? तो भतरा नाट जो है दोस्तों उससे संबंधित नहीं है, उस अकॉर्डिंग हमको नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसको हमको बताना है। तो यह जो है एक बड़े रंगमंच पर खेला जाता है। दूसरा है इसकी विषय वस्तु पौराणिक कथाओं पर आधारित होती है। तीसरा है कि इनमें स्त्री और पुरुष दोनों भाग लेते हैं। और चौथा है कि नाटक के पात्रों का मेकअप नहीं होता है। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा कि ये जो है दोस्तों बड़े मंच पर खेला जाता है और इसकी विषय वस्तु जो है पौराणिक गाथाओं पर आधारित होता है। आ, तो कहीं ना कहीं अगर देखें तो दोस्तों इसे जो है आ, बड़े मंच पर आधारित नहीं होता है और साथ ही साथ ये कहीं भी छोटे मंच पर भी अपना मंचन कर देती हैं। तो इस तरीके से तो अगर हम लोग देखें तो जो सही है हमको वही बताना है। ठीक है, आ, तो इसमें दोस्तों क्या हो जाएगा, तो चूँकि ये वाला कथन तो गलत हो गया है ना, क्योंकि हमको सही वाला कथन बताना है और रंगमंच में है वो बड़े रंगमंच में नहीं छोटे रंगमंच में भी कर लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों गलत हो जाएगा। दूसरा बोल रहा है कि विषय वस्तु पौराणिक कथाओं पर आधारित होता है, तो बिल्कुल हाँ दोस्तों इनकी जो रचनाएँ के आधार पर जो नाटक करते हैं, नाट्य दिखाते हैं, विधाएं होती हैं, उनमें पौराणिक गाथाओं है ना, उनका जो है इसमें मंचन किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ब का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें स्त्री और पुरुष दोनों भाग लेते हैं, तो नहीं, इसमें क्या है आ, सिर्फ जो है पुरुष इसमें क्या करते हैं, नाट्य में भाग लेते हैं। और जो है अगर अब इसमें स्त्रियों को बनना रहता है तो पुरुष ही जो है लड़कियों का ड्रेस पहन के वो स्त्रियों का रूप लेती हैं। उसी तरीके से नाटक के पात्र का जो है मेकअप नहीं होता है, तो इसमें जो है दोस्तों बिल्कुल नहीं, इसमें जो है मेकअप किया जाता है। ठीक है, तो हमको ये क्या हो जाएगा हमारा, ये भी कथन गलत हो जाएगा, ये भी कथन गलत हो जाएगा। तो इसका according to option number B क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ी भाषा में पाणिनि जिन्होंने छत्तीसगढ़ी भाषा का प्रथम व्याकरण लिखा है, तो वो कौन है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि छत्तीसगढ़ की पाणिनि के नाम से किसे जाना जाता है, पंडित सुंदरलाल शर्मा, नरेंद्र देव वर्मा, हीरालाल काव्योपाध्याय, हरि ठाकुर। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा हीरालाल काव्योपाध्याय को जो है छत्तीसगढ़ी भाषा के पाणिनि के नाम से जाना जाता है। और इन्होंने 1885 में दोस्तों इनका जो है हिंदी छत्तीसगढ़ी व्याकरण की रचना लाई थी, है ना, लाए थे इन्होंने छत्तीसगढ़ी व्याकरण के नाम से। ठीक है, तो हीरालाल काव्योपाध्याय जो है छत्तीसगढ़ी के पाणिनि के नाम से जाने जाते हैं। तो दोस्तों सुंदरलाल शर्मा जो है साहित्य में अच्छा काम किए हैं इन्होंने, तो दीपदान जैसे रचनाओं का इन्होंने रचना किए हैं। इस इसी कारण जो है छत्तीसगढ़ में साहित्य के क्षेत्र में जो पुरस्कार दिया जाता है छत्तीसगढ़ अलंकरण पुरस्कार, वो है सुंदरलाल शर्मा के नाम से दिया जाता है। और इसमें दिया है दोस्तों नरेंद्र देव वर्मा, ये भी रचना किए हुए हैं, आपको पता होगा अरपा पैरी के धार है ना, तो ये नरेंद्र देव वर्मा के द्वारा लिखा गया है। तो हरि ठाकुर भी है जिन्होंने रचना के क्षेत्र में काफ़ी योगदान दिए हुए हैं। तो इसके लिए इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखते हैं, सुमेलित कीजिए कि कौन सा सुमेलित नहीं है। लोकगीत जो है वो बताना है। तो दोस्तों लोकगीत जो है एक तरफ लोकगीत दिया है और दूसरे तरफ दिया है विषय वस्तु। तो लोकगीत दिया है और विषय वस्तु, तो लोकगीत में क्या क्या दिया है, भरभरी है ना, और आ, उसी तरीके से चंदेनी और पंडवानी और ददरिया। तो विषय वस्तु से मिले सुमेलित करना है कि भरथरी जो गीत है ढोला मारू की कथा सुनाया जाता है, चंदेनी में लोरिक चंदा की कथा सुनाया जाता है, पंडवानी में महाभारत की कथा सुनाया जाता है, ददरिया में प्रेम गीत है एक प्रकार का। तो इसमें जो सुमेलित नहीं है उसको बताना है, जो गलत है उसको बताना है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें दोस्तों तो क्या हो जाएगा कि जो ढोला मारू का की जो कथा है वो, वो भरभरी में नहीं सुनाया जाता, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका जो है option number A correct answer हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो है भरभरी में ढोला मारू की कथा नहीं सुनाया जाता। चंदेनी गोंदा में तो चंदेनी गोंदा की लोरिक चंदा की कथा सुनाया जाता है। पंडवानी में दोस्तों महाभारत की कथा भी सुनाई जाती है और ददरिया में प्रेम गीत जो है सुनाया जाता है। Option number A is a correct answer हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छेरछेरा पर्व के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? तो जो सत्य नहीं है उसको बताना है, अर्थात जो असत्य है उसको बताना है। यह पौष पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, तो बिल्कुल हाँ, ये पौष पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। साथ ही साथ अगर देखें कि बच्चे घर घर जा कर के दान एकत्रित करते हैं, दान मतलब दोस्तों कुछ पैसा है या कुछ अनाज है कि दूसरे घर जा कर के उसको मांगते हैं, जिस तरीके किस तरीके से की छेरछेरा है ना, कोठी के धान ला हेर हेरा, इस तरीके का जो है छेरछेरा के पर्व पर ये किया जाता है। तो वहाँ पर जो है उनके जो घर मालिक होते हैं वो धान जो है या फिर कुछ पैसे उनको देते हैं, ठीक है। इसमें कृषि उपकरणों का पूजा किया जाता है और इसमें लड़कियाँ सुआ नृत्य करती है। तो भाई लड़कियाँ तो सुआ नृत्य करती ही हैं और लड़के जो है डंडा नृत्य भी इसमें करते हैं। तो इसमें कृषि उपकरणों का पूजा जो है इसमें नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हमको वही बताना है कि जो सत्य नहीं है उसको, तो ऑप्शन नंबर सा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जो पर्व है छत्तीसगढ़ के किसानों द्वारा मनाया जाता है? तो सामान्य तौर पर जितने भी पर्व हैं छत्तीसगढ़ी में वो सभी के सभी किसानों का ही है ना, किसान लोग ही मनाते हैं। तो लेकिन स्पेशल जो है जिसमें किसान लोग अपने खेत हल का पूजा करते हैं, है ना, तो वो कौन सा है, कमरछठ है, हरेली है, हरतालिका है या फिर हरावल है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, हरेली जो पर्व है किसानों द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। कमरछठ जो पूजा होता है उसमें दोस्तों पुत्र की कामना किया जाता है, जिसको हल षष्ठी के नाम से जाना जाता है। हरतालिका किसको कहा जाता है, तीज का जो पर्व होता है उसे कहा जाता है, ठीक है, जिसमें पति की दीर्घायु की कामना की जाती है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए इसमें दोस्तों बहुत सारे जो पर्व होते हैं वो कौन-कौन से पर्व में आते हैं, किस किस हिंदी महीनों के अकॉर्डिंग, तो चलिए उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको हिंदी महीनों के नाम पता होगा, तो उस अकॉर्डिंग हम लोग देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आता है क्या, चैत्र आता है, ठीक है। और उसके दो पक्ष होते हैं दोस्तों, पहला पक्ष होता है कृष्ण पक्ष और दूसरा पक्ष होता है आपका शुक्ल पक्ष। तो पहला कृष्ण पक्ष जो होता है पंद्रह दिन का होता है, आने वाला फिर पंद्रह दिन का जो रहता है दोस्तों वो होता है शुक्ल पक्ष। तो इस तरीके से पंद्रह पंद्रह दिन का पखवाड़ा भी कहा जाता है। तो पाक होता है एक जो है कृष्ण पाक होता है और दूसरा शुक्ल पाक होता है, ठीक है। और कृष्ण पक्ष जो होता है पाक होता है वो पूरा अंधेरी रात में गुजरता है, ठीक है। और जो शुक्ल पक्ष का शुक्ल पाक होता है वो पूरा रोशनी में गुजरता है, ठीक है। इसमें जो है इसमें अमावस्या होता है, इसमें पूर्णिमा होता है, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। तो देखिए अब चैत्र पक्ष में क्या क्या आता है कि जो चैत्र पक्ष का जो स्टार्टिंग होता है, है ना, चैत्र पक्ष में पहला जो आएगा क्या, कृष्ण पक्ष। इस कृष्ण पक्ष में कुछ नहीं होगा, ठीक है। अमावस्या जब लगेगा, कृष्ण पक्ष खत्म होगा और अमावस्या आएगा, अमावस्या के बाद जो है दोस्तों शुक्ल पक्ष लगेगा। तो शुक्ल पक्ष का जो पहला दिन होगा ना, उस दिन नवरात्रि जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जिसको कार्तिक मतलब चैत्र का नवरात्रि जो कहते हैं ना, वो, वो उस दिन जो है स्टार्ट हो जाएगा, पहला दिन रहेगा। और उसका जो नौवां दिन आएगा उसको रामनवमी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और नौवां दिन क्या हो जाएगा आपका, रामनवमी होगा। और जस्ट इसके जो पंद्रहवां दिन आएगा उस दिन क्या होता है, हनुमान जयंती मनाया जाता है, ठीक है। अर्थात कृष्ण पक्ष का जो सॉरी चैत्र महीना का जो होता है कौन सा, शुक्ल पक्ष। शुक्ल पक्ष का जो पंद्रहवां दिन होता है उस दिन हनुमान जयंती और नौवां दिन जो होता है रामनवमी मनाया जाता है, ठीक है। तो चैत्र में सिर्फ इतना ही है, आप ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। उसी तरीके से आप बात कर लेते हैं बैसाख का, ठीक है। बैसाख में भी ये पहले क्या आएगा, कृष्ण पक्ष आएगा, कृष्ण पक्ष। उसके बाद दोस्तों दूसरा में आएगा आपका शुक्ल पक्ष आएगा। तो कृष्ण पक्ष में इसमें भी कुछ नहीं है। शुक्ल पक्ष का जो दोस्तों जो तृतीया दिन होगा उसमें पुत्रा पुत्री, जिसको क्या कहा जाता है, अक्ति तिहार कहा जाता है। क्या कहा जाता है, अक्ति तिहार। वो जो है शुक्ल पक्ष के तृतीया, जिसको अक्षय तृतीया के नाम से जाना जाता है, वो मनाया जाता है, ठीक है। यहाँ तक आगे आपको समझ। उसी तरीके से जो वैशाख का होता है पंद्रहवां दिन, शुक्ल पक्ष का पंद्रहवां दिन, उस दिन बुद्ध पूर्णिमा होता है, ठीक है। अब तीसरा जो देखते हैं वो है दोस्तों ज्येष्ठ, है ना, जेठ महीना जिसको बोलते हैं, भारी गर्मी होता है उस समय। तो उस समय जो पहला पक्ष आएगा कृष्ण आएगा, ये भी पंद्रह दिन का होगा। उसके बाद दोस्तों उसके बाद अमावस्या आएगा, उसके बाद शुक्ल पक्ष लगेगा, ठीक है। तो जो दसवां दिन, दसवां होता है शुक्ल पक्ष का दसवीं दिन, उस दिन गंगा दशमी मनाया जाता है। और गंगा दशमी जो कहाँ मनाया जाता है, सरगुजा में मंगाया मनाया जाता है, ठीक है। तो ज्येष्ठ में सिर्फ इतना ही है। उसके बाद है दोस्तों आपका आषाढ़ में, आषाढ़ में देख लेते हैं। तो आषाढ़ में भी कृष्ण पक्ष आएगा और जो है पहले कृष्ण पक्ष आएगा पंद्रह दिन का, उसके बाद है दोस्तों शुक्ल पक्ष आएगा, ठीक है। फिर पंद्रह दिन के बाद क्या हो जाएगा, फिर शुक्ल पक्ष आएगा। तो शुक्ल पक्ष में इसका जो द्वितीय दिन होगा उस दिन राजद्वित, मतलब उस दिन क्या होगा, रथ यात्रा निकलता है। किस दिन, आषाढ़ का जो शुक्ल पक्ष का द्वितीय दिन होता है उस दिन रथ यात्रा निकलता है। कहाँ निकलता है, बस्तर में, ठीक है।
और इसका जो पंद्रहवां दिन होता है इस दिन जो है गुरु पूर्णिमा मनाया जाता है, ठीक है। आषाढ़ का जो शुक्ल पक्ष का पंद्रहवां दिन होता है उसको उस दिन क्या मनाया जाता है, गुरु पूर्णिमा मनाया जाता है। अब बात कर लेते हैं उसके बाद है श्रवण, है ना, जिसको सावन बोलते हैं, श्रावण, तो श्रावण, ठीक है। तो इसमें भी क्या आएगा, पहले कृष्ण आएगा। कृष्ण पक्ष का जो पंद्रह दिन है उस समय क्या होगा, कुछ नहीं होगा, मतलब जो पंद्रहवां दिन होगा अमावस्या का, उस दिन जो है हरेली त्यौहार मनाया जाता है। श्रावण मास का जो पंद्रहवां दिन होगा, ठीक है, श्रवण पक्ष का कृष्ण पक्ष। देखिए यहाँ पर मैं मैंने बताया ना कि किसानों का कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, तो हरेली। तो हरेली कब मनाया जाता है, श्रवण मास के कृष्ण पक्ष का पंद्रहवां, मतलब श्रवण मास की अमावस्या की बोल सकते हैं। तो श्रवण मास की अमावस्या को जो है हरेली त्यौहार मनाया जाता है। और इसका जो है दोस्तों फिर शुक्ल पक्ष लगेगा, तो शुक्ल पक्ष का जो पांचवा दिन होगा उस दिन जो है नाग पंचमी मनाया जाता है। और शुक्ल पक्ष का दोस्तों उसी का पंद्रहवां दिन जो होगा पूर्णिमा, उसी पूर्णिमा को दोस्तों रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है। तो श्रवण मास में क्या कौन कौन सा महीना आ, मतलब कौन कौन सा त्यौहार आ गया, तो आपका पंद्रहवा जो आया अमावस्या को हरेली आया, उसके बाद नाग पंचमी आया, पंचम को पंचमी को, और जो पंद्रह जिस दिन पूर्णिमा होगा उस दिन रक्षाबंधन होगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो दोस्तों आपको याद रखना है। उसी तरीके से भाद्रपद या फिर क्या कहा जाता है, भादो कहा जाता है, ठीक है। सावन के बाद क्या आता है, भादो आता है, ठीक है। तो इसमें जो पहला कृष्ण पक्ष होगा उसमें एक जो रहेगा उस दिन भोजली मनाया जाता है, और चौथा दिन जो रहेगा बहुत चौथा मनाया जाता है, और छठवां दिन दोस्तों होता है हलषष्ठी। हलषष्ठी मतलब कमर छठ, ठीक है, कमर छठ का त्यौहार। और जो अष्टमी होता है उस दिन क्या होता है, आठे मनाया जाता है, कृष्ण जन्माष्टमी। उसके बाद जो होता है दोस्तों अमावस्या, ठीक है, अमावस्या। उसके बाद चालू होता है दोस्तों आपका शुक्ल पक्ष। शुक्ल पक्ष मतलब क्या हो जाएगा, अंजोरी रात जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो उसमें जो ती, तीन को रहेगा वो तीजा मतलब हरतालिका तीज रहेगा। उसके बाद जो चौथा दिन रहेगा उस दिन क्या रहेगा दोस्तों, गणेश चतुर्थी रहेगा, ठीक है। तो ये जो है भादो महीना में होता है। आ, उसके बाद दोस्तों सावन, भादो, उसके बाद क्या आता है आपका कुंवार, ठीक है। तो कुंवार का जो पहले जो रहेगा देखिए कुंवार, ठीक है। तो कुंवार का जो पहला कृष्ण पक्ष रहेगा, कृष्ण पक्ष में दोस्तों पितृ पक्ष होता है। एक से लेकर के पंद्रह दिन तक जो है कुंवार का पितृ पक्ष में निकल जाता है। कौन सा पक्ष है, कृष्ण पक्ष। उसके बाद दोस्तों शुक्ल पक्ष आता है, तो शुक्ल पक्ष का जो पहला दिन होता है वो क्या होता है, नवरात्रि का होता है। उसका जो दसवां दिन होता है वो क्या होता है, विजयादशमी होता है। मतलब एक से लेकर के पूरा नौ दस दिन तक क्या होता है, दुर्गा रखाते हैं ना जो है, ठीक है। दसवां दिन रावण मारते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, दसवां दिन जो है विजयादशमी होता है। और इसका जो पंद्रहवां दिन आता है पूर्णिमा का, इस दिन मनाया जाता है शरद पूर्णिमा, ठीक है, जिस दिन खीर की वर्षा होती है, आपको पता होगा शरद पूर्णिमा, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद है जस्ट जब हम लोग कुंवार हो गया, उसके बाद क्या होता है, कार्तिक। कुंवार के बाद क्या आता है दोस्तों, कार्तिक। तो कार्तिक महीना में क्या होता है, तो देखिए सबसे पहला जो इसका कृष्ण पक्ष आएगा, पहले कृष्ण पक्ष आएगा पंद्रह दिन का, तो इसमें जो पहला दिन तो कुछ नहीं होगा, जो तेरह दिन आएगा ना, तेरहवां दिन, उस दिन होता है धनतेरस। और जो चौदहवां दिन होता है उस दिन होता है नरक चौदस। और उसके बाद जो अमावस्या का दिन आता है पंद्रह दिन, पंद्रहवां दिन है ना, वो होता है लक्ष्मी पूजा का, ठीक है, ठीक है। इस दिन क्या होता है, अमावस्या दिन बहुत सारे जो है देवी देवताओं को पूजा पूजा किया जाता है अमावस्या को, ठीक है। उसके बाद जो एक काम आता है, एक मतलब किसका, शुक्ल पक्ष का एक, उस दिन होता है गोवर्धन पूजा।
दूसरा दिन होता है दोस्तों भाई दूज होता है, तीसरा दिन होता है मातार, और, और उसके बाद पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां दिन कुछ नहीं होता। नौवां दिन होता है दोस्तों आंवला पूजा होता है, और जो ग्यारहवां दिन होता है दोस्तों उस दिन देवउठनी, जिसको छोटी दिवाली या फिर जेठौनी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद आ जाता है पूर्णिमा, ठीक है। तो कार्तिक मास इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सभी त्योहारों के लिए, ठीक है। उसके बाद कार्तिक के बाद क्या आता है दोस्तों, अगहन आता है, ठीक है। कार्तिक के बाद क्या आया, अगहन, अगहन के नाम से इसको जानते हैं। देखिए इसमें भी पहले क्या आएगा, कृष्ण पक्ष, इसमें भी पंद्रह दिन रहेगा, ठीक है। उसके बाद आएगा अमावस्या। तो इसमें से कृष्ण पक्ष का एक से पंद्रह दिन तक जो रहेगा ना वो दोस्तों, वो क्या हो जाएगा, प्रत्येक गुरुवार को लक्ष्मी पूजा रहता है, ठीक है। और इसका जो अमा, मतलब अमावस्या आएगा, उसके बाद जो शुक्ल पक्ष आएगा इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। इसको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। उसी तरीके से जो पौष मतलब जो पौष होगा ना, मतलब कौन सा, पूस, जिसको कहा जाता है पूष, ठीक है। तो पूष का जो पहले कृष्ण पक्ष आएगा फिर पंद्रह दिन, है ना। उसके बाद क्या आ जाएगा, शुक्ल पक्ष में फिर पंद्रह दिन। तो शुक्ल पक्ष का जो पूर्णिमा होगा पंद्रहवा दिन, ठीक है, शुक्ल पक्ष का जो पंद्रहवा दिन होगा इस दिन मनाया जाता है छेरछेरा। क्या मनाया जाता है, छेरछेरा मनाया जाता है, ठीक है। तो आप इसको याद रखिए। उसके बाद हो जाए दोस्तों पौष के बाद क्या आएगा, माघ आ जाएगा, ठीक है। पूस के बाद क्या आता है, माघ आता है। तो माघ का जो कृष्ण पक्ष होगा उसमें फिर पंद्रह दिन होगा, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। फिर अमावस्या आएगा, अमावस्या के बाद दोस्तों शुक्ल पक्ष लगेगा। तो शुक्ल पक्ष के जो पांचवा दिन होता है उस दिन बसंत पंचमी मनाया जाता है। इस समय जो है दोस्तों जो आम के वृक्ष होते हैं उसमें जो है मौर लगना स्टार्ट हो जाता है, मतलब उसमें जो फूल लगना, कलियाँ लगना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। उसके बाद लास्ट जो महीना आता है वो है फागुन, ठीक है। तो लास्ट महीना जो है क्या है दोस्तों, फागुन है। तो फागुन का जो स्टार्टिंग जो होता है ना, एक से लेकर के मतलब पहला कृष्ण पक्ष पंद्रह दिन का, तो उसमें से तेरहवां जो दिन होता है उस दिन होता है महाशिवरात्रि, ठीक है। तेरहवां दिन क्या होता है, महाशिवरात्रि होता है। और जो है दोस्तों उसके बाद शुक्ल पक्ष लगता है, तो शुक्ल पक्ष का पहला, दूसरा, तीसरा, तो उसका पंद्रहवां जो दिन होता है उस दिन होलिका दहन किया जाता है, ठीक है। होलिका दहन कब किया जाता है, पंद्रहवा को किया जाता है, फागुन, है ना। तो उसके बाद क्या होता है, फागुन के बाद मतलब फागुन लास्ट महीना, उसके बाद क्या होता है, चैत्र फिर से लग जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, पूरा पखवाड़ा जो है घूमते रहता है। तो हिंदी कैलेंडर आपको पता होना चाहिए, चैत्र, बैसाख, जेठ, अठा, आषाढ़, सावन, भादो, कुंवार, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ और फाल्गुन, ठीक है। तो और अगर इसके हम लोग समय के अनुसार देखें दोस्तों, तो जैसे चैत्र है तो वो जनवरी में आएगा ऐसा बिल्कुल नहीं है, जो है सामान्य तौर पर वो अलग ही रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये है हिंदी महीनों के अकॉर्डिंग जो है आने वाले त्यौहार, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों ये जो जानकारी मैंने बताया आपको कैसा लगा, किस स्थान, अगर तो अगर समझ नहीं आया दोस्तों तो फिर से थोड़ा सा वीडियो को रिवाइंड कर लीजिए, फिर से आप जो है अपना कॉपी पेन उठा करके ज़रूर लिख लीजिएगा, ठीक है। किस स्थान पर जो है राज्य शासन द्वारा चक्रधर समारोह का आयोजन किया जाता है, इंपॉर्टेंट है, सरल है, ठीक है। खैरागढ़, रायगढ़, सारंगढ़ और लाफागढ़। तो राइट आंसर इसके लिए क्या हो जाएगा, रायगढ़ इसके लिए करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राज्य का एकमात्र संगीत कला विश्वविद्यालय किस राजा द्वारा स्थापित किया गया है? तो राज्य का एकमात्र संगीत कला विश्वविद्यालय कौन सा विश्वविद्यालय है दोस्तों? इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय, जो कि खैरागढ़ में स्थित है। और खैरागढ़ कहाँ है? राजनांदगांव में स्थित है, ठीक है। वो किनके द्वारा स्थापित किया गया है? तो जो राजा हैं उनकी जो बेटी है कि है ना, उनका नाम भी क्या था? इंदिरा। तो उन्हीं के लिए स्मरण में क्या हुआ, अपने राजमहल को ही विश्वविद्यालय घोषित कर दिया, ठीक है। तो किनके द्वारा किया गया है? महेंद्र बहादुर सिंह, नरें नरेश चंद्र सिंह, वीरेंद्र बहादुर सिंह या फिर प्रताप सिंह। तो इसको तो इसके लिए क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर जो हो जाएगा वीरेंद्र बहादुर सिंह, इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number C is a correct answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राज्य के कबीरपंथी प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा को निम्न स्थानों में मेला का आयोजन करते हैं। तो कहाँ कहाँ मेला का आयोजन करते हैं दोस्तों? तो नीचे ऑप्शन में रोक देना था कि एक दो है ना कूट के रूप में, कि पहला और दूसरा जगह में, कि पहला और तीसरा जगह में, या फिर तीसरा और चौथा जगह में, या फिर पहला दूसरा तीसरा तीनों जगह में, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों कुदुरमल है, गिरौदपुरी है, दामाखेड़ा है या फिर कुटी घाट है। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा आपका कुदुरमल और जो है दामाखेड़ा, इन दोनों जगहों में कबीर पंथियों का माघ के पूर्णिमा में जो है मेले का आयोजन किया जाता है। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, अगर हम लोग देखें देखें तो पहला और तीसरा इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राज्य की लोक चित्रकला निम्नलिखित है। तो राज्य की जो लोक चित्रकला जो है निम्नलिखित कौन सा है? सवनही, नोहडोरा, घर सिंगार, रंगोली। तो हमको ये बताना था दोस्तों कि राज्य की लोक कला चित्र निम्नलिखित में से नहीं है, ठीक है। तो आप इसको ध्यान दीजिए, जो है लोक चित्रकला नहीं है, तो कौन सा नहीं है? सवनही, नोहडोरा, घर सिंगार या फिर रंगोली। तो भाई जो नहीं है वो क्या है? रंगोली है। तो चूंकि रंगोली जो है छत्तीसगढ़ की लोक चित्रकला नहीं है, लेकिन सामान्य तौर पर छत्तीसगढ़ में बनाया जाता है, ठीक है। सवनही जो है दोस्तों सामान्य तौर पर घरों पर जो है दीवालों को लिप करके उसमें विभिन्न का आकृतियाँ बनाई जाती है ताकि जो है बाहर के टोन ही टोटका जो है घर में प्रवेश ना कर सके, इसलिए बनाया जाता है, ठीक है। नोहडर नोहडोरा भी उसी तरीके का है। घर श्रृंगार मतलब घर को सज सजाने के लिए उसमें क्या करते हैं, चित्रकला करते हैं, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सुमेलित करना है दोस्तों, एक तरफ दिया है आ, मतलब मेला दिया गया है और इधर दिया गया है समय दिया है, ठीक है। तो राजिम का मेला, महादेव मेला, डबरा का मेला और कुटी घाट का मेला। तो भाई राजिम का मेला जो है आ, वो कब लगता है, मतलब कहाँ लगता है और कब लगता है? माघ पूर्णिमा को लगता है। कहाँ लगेगा? राजिम में लगेगा। तो मतलब ये होगा राजिम का माघ पूर्णिमा। महादेव जो मेला है वो कब लगता है? तो वो कार्तिक पूर्णिमा को लगता है, है ना। और डबरा का मेला दोस्तों रामनवमी को लगता है, ठीक है। जो पूर्णिमा का नौवां दिन होता है ना, उसी दिन क्या होता है, लगता है। जैसे मैंने पहले बताया नवमी कब आएगा, कार्तिक पूर्णिमा मतलब कैसे आएगा दोस्तों, पूर्णिमा कैसे आएगा? देखिए कार्तिक महीना है तो पहले क्या आएगा, कृष्ण पक्ष आएगा। कृष्ण पक्ष मतलब पहले एक से लेकर के पंद्रह दिन तक क्या रहेगा, अंधियारी रहेगा, मतलब ये क्या आएगा, अमावस्या आएगा। और जब कृष्ण पक्ष जब खत्म होगा और उसके बाद क्या हो जाएगा, शुक्ल पक्ष स्टार्ट होगा, ठीक है। शुक्ल पक्ष का पहला दिन से लेकर के जो पंद्रहवां दिन होगा ना, उस दिन क्या रहेगा, पूर्णिमा रहेगा। और तो इसी दिन कार्तिक मास का जो लास्ट दिन रहेगा ना, तीसवां दिन, उस दिन क्या मानेंगे, पूर्णिमा। और इसी दिन क्या होगा, मेले का आयोजन होगा कुटी घाट में, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको जो मैंने महीना का नाम बताया उस अकॉर्डिंग जो है आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा कि जैसे कार्तिक पूर्णिमा है तो किस स्थिति को है वो पोजीशन क्या होगा। बसंत पंचमी है ना, कब आता है मैंने बताया, रामनवमी भी बताया, माघ पूर्णिमा, जैसे माघ का पूर्णिमा मतलब महीना कौन सा है, माघ है, पहले आया होगा कृष्ण पक्ष आया होगा, उसका पंद्रह दिन निकला होगा, उसके बाद आया होगा दोस्तों शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष के बाद आया होगा उसमें पूर्णिमा, ठीक है। जैसे ही कृष्ण पक्ष का कंप्लीट होता है और क्या होता है, अमावस्या लगता है। अमावस्या के बाद दोस्तों शुक्ल पक्ष स्टार्ट होता है और वो खत्म होता है और पूर्णिमा आता है। पूर्णिमा के बाद दोस्तों फिर से कृष्ण पक्ष लगेगा, फिर से अमावस्या आएगा, लेकिन महीना बदल जाएगा, ठीक है। इसी क्रम में क्या होता है, ये लगातार चलते रहता है हिंदी महीना, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको हिंदी महीना अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो मैं तो ये वाला क्वेश्चन इधर उधर हो गया। देखिए तो राजिम मेला कहाँ होता है, माघ पूर्णिमा में होता है। महादेव का जो मेला होता है, तो महादेव का जो मेला होता है दोस्तों वो कहाँ होता है, कार्तिक पूर्णिमा में होता है। डबरा का मेला जो आयोजित होता है आ, वो कहाँ होता है, रामनवमी में होता है। और कुटी घाट का जो मेला होता है वो बसंत पंचमी में होता है, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए दोस्तों कि बसंत पंचमी जो है कब आयोजित होता है। मैंने अपने वीडियो में अभी थोड़ी देर पहले बताया था, ठीक है। तो बसंत पंचमी कब आयोजित किया जाता है, तो बसंत पंचमी जो है दोस्तों देखिए माघ महीने के पंचम शुक्ल पक्ष के पंचमी को मनाया जाता है। तो लोकेशन आपको एड्रेस पता चल गया कि माघ जो महीना है उसका शुक्ल पक्ष के पंचमी को मनाया जाता है। मतलब उसका क्या होगा, माघ महीने का जो कृष्ण पक्ष है उसमें अमावस्या आएगा, उसके बाद क्रॉस हो जाएगा, उस समय कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो शुक्ल पक्ष बोलूँगा तो नीचे वाला आएगा, है ना, दूसरा पखवाड़ा, तो उसमें क्या होगा, जो पाँचवा तारीख होगा, पाँचवा है ना, तो उस समय जो है बसंत पंचमी मनाया जाएगा, ठीक है। इसी समय क्या होता है जो है आम में जो है छोटे छोटे मोर निकलना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। आम फलने के लिए, तो आम के आमों के लिए फूल जो है लगना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है तो उसको ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। नीचे कमेंट बॉक्स क्या है, बिल्कुल खाली है, आपके लिए है, अपना समस्या बिल्कुल पूछ सकते हैं, ठीक है। जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों जरूर लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।